Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अगर आप अपने घर में चूहों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आई हूँ जिसे यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से चूहों को बिना मारे ही अपने घर से बाहर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो मार्केट में चूहों को मारने के लिए बहुत सारी दवाइयाँ मिलती हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी सेफ़ नहीं होती और ख़ासकर ये उन लोगों के लिए सेफ़ नहीं होती जिनके घरों में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं। चूहे आपकी किताबों को, कपड़ों को और आपकी ज़रूरत की चीज़ों को कुतर भी जाते हैं, बल्कि ज़्यादातर चूहे किचन में रहते हैं जहाँ पर वो खाने पीने की चीज़ों को और बर्तनों को मुँह लगाते हैं और बहुत सारी बीमारियाँ भी फैलाते हैं। इन सब परेशानियों को दूर करने के लिए मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आई हूँ जिससे आप बिना मारे ही चूहों को बहुत ही आसानी से अपने घर से बाहर निकाल सकते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको एक कटोरी में दो चम्मच गेहूं का आटा लेना है। अब आपको इसमें वन टेबलस्पून देसी घी ऐड करना है, क्योंकि घी की स्मेल से चूहे इसे खाने के लिए अट्रैक्ट होंगे और इसे आसानी से खा भी लेंगे। अब आपको इसमें तंबाकू ऐड करना है। ये तंबाकू आपको किसी भी पान की दुकान से एक रुपये का पाउच या फिर पाँच रुपये वाले पैकेट में मिल जाएगा। आपको इसमें वन टेबलस्पून भरकर तंबाकू ऐड करना है। फ्रेंड्स, तंबाकू हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, पर चूहों को घर से भगाने के लिए बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा तरीका है। अब आपको इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है ताकि हम इसका आटा गूंद सकें। आपको इसका ऐसा आटा गूंदना है जैसा कि आप रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं। आपको इस आटे को ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है, आपको इसे मुलायम मुलायम ही लगाना है, क्योंकि अगर ये आटा टाइट रहेगा तो ये आटा जल्दी सूख जाएगा और चूहे इसे खा भी नहीं पाएंगे। फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से हमारा आटा बनकर रेडी है। अब आपको इसमें ऊपर से तीन से चार बूंद देसी घी ऐड करना है ताकि देसी घी की स्मेल चूहों को अट्रैक्ट कर सके। अब आप इस आटे की छोटी-छोटी गोलियां बना लें। तो आप जब भी इस नुस्खे को बनाएंगे तो आप ध्यान रखें कि बच्चे आपके आसपास ना हो और इसे बनाने के बाद अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लें। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से गोलियां बना लेंगे और आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ज़्यादा गोलियां भी बना सकते हैं। अब आपके घर में जहाँ भी चूहे ज़्यादा रहते हैं, जैसे कि किचन में या फिर आपके स्टोर रूम में या फिर जहाँ आप कपड़े या बुक्स रखते हैं, मतलब जहाँ भी आपके घर में चूहे आते हैं वहाँ पर आप इसकी एक से दो गोलियाँ रख दें। फ्रेंड्स, इसके बाद आप घर में जहाँ भी आपकी पानी के स्टोरेज है, जैसे कि बाथरूम में, किचन में, उस जगह को बिल्कुल बंद कर दें या जहाँ भी आपने पानी भर कर रखा है उसे ढक कर रख दें, क्योंकि चूहे जब इसकी खुशबू से आएंगे और इसे खाएंगे तो उन्हें बेहोशी सी आएगी, तब वो पानी की तरफ भागेंगे। इसलिए आपको इन गोलियों को रखने के बाद पानी की व्यवस्था बिल्कुल बंद कर देनी है। जब आपको लगे कि चूहों ने इन गोलियों को खा लिया है, तब आप घर का मेन दरवाज़ा थोड़ी देर के लिए खोल दें ताकि चूहे जब इसे खाकर बाहर की तरफ भागेंगे तो वो आपके घर से बाहर निकल सके। तो फ्रेंड्स, आप इस नुस्खे को एक बार जरूर आजमा कर देखिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस नुस्खे को अपनाकर बहुत ही आसानी से चूहों को अपने घर से बाहर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों के भी काम आ सके। अगर आपको लगे कि मेरा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो इसे सब्सक्राइब करें और bell icon को दबाना ना भूलें। फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.